बोलूँगा कि कल बोल रहे थे कि वह यह तो 30% बैठे हैं सतानो परसंट तो हमारे साथ हैं तो मैं आप लोगों की जनकारी के लिए बता दू हमारे पास आप देख सकते हैं सारे हिंदूस्तान का जो आज जो रैसलिंग का जो हब है वो यहां बैठा है जो रैसलिंग की करीम ह तो यहां बैठी है वह अपने फ्यूचर के लिए लड़ रहे हैं यहां पर आके और जो बोल रहे थे कि कोई सामने आ जाए तो मैं फासी पर लटक जाओंगा जो आदेख जी ने हमारे ने एक बयान दिया था पहले तो एक दो लड़किया थी अब हमारे साथ 5-6 लड़किय तो हम पुलिस का सारावी लेंगे केस का सारावी लेंगे केस करके हमागे बढ़ेंगे हमारा मकसद यही है हमारी कुस्ति को दुबारा से जीवित करवाना है अगर जल्द से जल्द कारवाई नहीं हुई इस मामले में क्योंकि आप सब को पता है कि हम खिलाडियों के लिए एक एक दिन सो साल के बराबर होता है आज दूसरा दिन भी खतम होने को जा रहा है कि अभी तक हमें एक संतूस जवाब नहीं मिला है तो हम उसका वेट कर रहे हैं और आप सब लोग भी यहाँ पे उसी का वेट कर रहे हैं कि फाइनल डिसिजन कब आएगा क्योंकि जो हमने इल्जाम लगाए हैं क्योंकि वो सक्टे थे और आज कल हम जैसे बोल रहे थे कि हमारे पास एक दो लड़किया है जिनके साथ उन्होंने किया है क्योंकि आज और आज हमारे पास पांच से छे लड़किया आ गई है विद प्रूफ है मारे पास में उनके साथ में जो जो हुआ है हमें मजबूर ना क यह बताना नहीं चाहते कि आपकी बैँटियों के साथ में मेरे साथ क्या हुआ है किसी ओर के साथ में हम एक्स वैजेड किसी का नाम आगे नहीं लेके आना चाहते हैं रहाई जाब क्या अधर आख स्वालों का भी मैं जवाब देखती हूँ लेकिन हम वहीं फिर से हम देश के प्रधानमंत्री जी से उमीद कर रहे हैं कि हमें इतना मजबूर ना क्या जाए इस देश की हिंदुस्तान की बेटियों को इन खिलाडियों को इतना मजबूर ना क्या जाए कि हमें ये काला दिन देखना पड़े खिलाडियों के लिए एक कुष्टी की लड़किया नहीं हैं सिरफ हिंदुस्तान की बेटियां है और हिंदुस्तान में बेटियों को मातालक्समी मादूर्गा के नाम से पुकारा जाता है हम पूजा करते हैं उसी वनसज का हम एक हिस्सा है जो हम आप सब के बीच में बेटी हैं आप सब लोग हमारा साथ देने के लिए आए हो इतनी दूर से आप लोग आए हो कुष्टी के हक के लिए आज हम लड़ाई लड़ रहे हैं दूसरी बात रही अगर आज शाम तक हम अभी तो ताइम बाकी है रात ओड़े में टाइम बाकी है हम बेटी कर रहे हैं कि कुछ संतूश्पुन जरवाब आए हमारे पास में कुछ आप लोगों में सही बोल रहे थे कि अध्याख जी बोल रहे है कि बाइस को इस्तिफा देंगे बात उनके इस्तिफा नहीं हो रही है इस्तिफा तो हम उनका लेके ही रहेंगे अगर हमें और ज्यादा उक्साया जा तो हम उनको जेल में भी डलवाएंगे हम चाहते हैं कि उनका इस्तिफा लीजिये और उनके करवाई की जाए गर्वरेंट से रही दूसरी बात हम लीगल से करो जाते हैं क्योंकि हमें एक विश्वास था कि देश के परधान मंत्री जी गर्या मंत्री जी हमें उस लाइन में नहीं लेके देना जाएंगे हम उनके सामने जाके वो प्रूफ भी लड़कियां हम लेके जाते और कोई लड़की भी सामने नहीं आते किसी की लाइट को डेंजर नहीं होत किसी की फैमिली को भी कोई नुक्षान पहुचाने की कल को हाने नहीं होती हम यह खतरना कदम उठाना नहीं चाहते थे लेकिन अगर सोलुशन जल्दी नहीं निकला आज वैसे हम बता रहे हैं कि आज की हम वेट करें हैं रात होने तक वेट करते हैं कि कोई संतूपुर्ण लड़कियों के साथ गलत हुआ है और मैं आखों में आखे डाल के आप अध्यक्स जी को मेरे सामने लेका आईए अगर वो दो मिंट मेरे सामने बैठ जाएं तो मैं हिंदुस्तान की हर जनता को चैलेंज करते हूं को मेरे सामने दो मिंट बिठा दीजिए और वो आखों में आ